Dear learners, आपके लिए General Knowledge Part 2 लेकर हाजिर हैं अगर आपको ये चैनल पसंद आता है तो इसे like, share और subscribe चिटूर करें इसी के साथ Let's start today's quiz with the first question भारत का कौन सा राज्य शक्र का कटोरा कहलाता है A. Punjab B. Himachal Pradesh C. Uttar Pradesh D. Bihar तो C. Uttar Pradesh में सबसे ज़्यादा गन्ना भी होता है और इसी राज्य को जो है शक्र का कटोरा कहलाता है इसमें सबसे ज़्यादा चीनी का उत्पादन होता है इन में से किस भारतीय राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुए है A. Bihar B. Manipur C. Arunachal Pradesh D. Nagaland तो इन में से जिस राज्य की सीमा चीन के साथ जुड़ी हुई है वो है अरunachal Pradesh C. इस दा आंसर पीशा की मिनार किस देश में स्थित है A. जर्मनी B. फ्रांस C. इटली D. स्पेन तो इसका जो राइट अंसर है पीशा की जो मिनार है वो है इटली में भारत की रास्ट्रिय नदी कौन सी है A. सतलुच B. यमुना C. गंगा D. गोदावरी भारत में बाल दिवस किस महा पुरुष के जनम दिन के रूप में मनाया जाता है A. स्वामी विवेकानन्द B. जौहरलाल नहरू C. लाल बहादूर शास्त्री D. भगत सिंग तो बाल दिवस 14 नुमबर को पंडे जौहलाल नहरू जी के जनम दिवस के रूप में मनाया जाता है So B is the right answer हिंदी भासा किस लिपी में लिखी जाती है A. देवनागरी B. कुरुमुखी C. पर्शियन D. रोमन तो हिंदी भासा लिखी जाती है देवनागरी लिपी में तो हमारा अंसर होगा A भारत में राष्ट्रिया युवा दिवस कम मनाया जाता है A. 14 नमबर B. 12 जनबरी C. 26 जनबरी D. 5 स्तंबर तो भारत में राष्ट्रिया युवा दिवस सौमी बिवेका नन जी के जनम दिवस पर 12 जनबरी को मनाया जाता है तो हमारा अंसर होगा B दिल्ली का लाल किला किस मुगल शास्क ने बनवाया था A. बाबर B. जहांगिर C. शाजहां D. अकपर तो दिल्ली का जो लाल किला है वो साजहां ने बनवाया था तो हमारा अंसर होगा C बिहू भारत के किस राज्य का परशिद त्योहार है A. बंगाल B. आंदरपरदेश C. असम D. केरल तो बिहू जो है वो है असम का एक परशिद त्योहार है भारत में बुलंदरवाजा कहां स्तित है A. मुंबई B. जैपुर C. अमरिशर D. फतेपुर्श सिक्री तो भारत में बुलंदरवाजा फतेपुर्श सिक्री में स्तित है तो हमारा अंसर होगा D किस भारतिया होकी खिलाडी का जनम दिन तो राष्ट्रिया खेल दिवस जो मनाया जाता है वो भारत में राष्ट्रिया इवा दिवस किस महापुरुष के जनम दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत के प्रथम उप्राष्ट्रपती सरवपली राधा कृष्णन का जनम दिन डैश के रूप में मनाया जाता है A. सिक्षक दिवस B. बाल दिवस C. खेल दिवस D. हिंदी दिवस तो डाक्टर सरवपली राधा कृष्णन जी का जनम दिन A. शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है गायत्री मंतर किस पुस्तक से लिया गया है A. यजुरवेद B. अथरवेद C. रिगवेद D. सामवेद ये हवारे चारों वेद हैं और इन में से जो गायत्री मंतर है वो रिगवेद में से लिया गया है भारत में बाल दिवस कम मनाया जाता है A. 14 सितंबर B. 5 नवंबर C. 14 नवंबर D. 5 सितंबर तो बाल दिवस मनाया जाता है 14 नवंबर को भारत के प्रथम परधान मंतरी पंडी जौहल आल नहरूजी के जनम दिवस के उपर महान समराट अशोक किस वन्स के शासक थे? A. चालूक्या B. चोर C. कुप्त वन्स और D. मौरे वन्स तो समराट अशोक जो है वो मौरे वन्स से संबंद रखते थे तो हमारा अंसर होगा D भारत में सबसे ज़्यादा चाय किस राज्य में पैदा होती है? A. महराष्ट्र B. असम C. हिमाचल परदेश D. करनाटक सबसे ज़्यादा चाय असम में पैदा होती है सांची का महान स्थूप भारत के किस राज्या में स्थित है? A. उत्तर परदेश B. अंधर परदेश C. मध्या परदेश D. हिमाचल परदेश तो सांची का महान स्थूप है मध्या परदेश C. भारत में कितने वर्ष के पश्चात राष्ट्ये जन करना होती है? A. पंद्रवारश B. दस वर्ष C. ग्यारा वर्ष D. पांच वर्ष तो भारत में राष्ट्ये जन करना हर दस वर्ष के बाद होती है तो हमारा अंसर होगा B. हवा महल किस शहर में स्थित है? A. जैपूर B. कोलकाता C. आगरा B. उदैपूर तो इसमें A. जैपूर जो राजस्थान की राजधानी भी है वहीं पे हवा महल स्थित है तो A. हमारा अंसर होगा